देवगन ने अश्वनी धीर की romantic action comedy film son of Sardaar में भी अभिनय किया, जो वायाकॉम 18 मोशन पिक्चर्स के साथ एक संयुक्त निर्माण था। यह फ़िल्म 13 नवंबर 2012 को जारी हुई थी। यशराज की फ़िल्म जब तक है जान घटना के बावजूद son of Sardaar financial रूप से सफल रही। सौ सौ पा चालीस R S one hundred fifty crore US dollar 19 million कमाए। फ़िल्म का रिकॉर्ड एडवांस स्केल हुआ था। ए सौ चालीस अमिताभ बच्चन बोल सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली बॉलीवुड फ़िल्मों में से एक थी। इसमें आर्स 158 करोड़ यूएस डॉलर 20 मिलियन लगे। आर्स 70 करोड़ 8 यूएस डॉलर्स 80 सेंट्स मिलियन के बजट से बनी यह फ़िल्म एक सौ पैंतीस गोलमाल 1979 का आधिकारिक रीमेक है। यह फ़िल्म 6 जुलाई 2012 को दुनिया भर में लगभग 2575 मूवीज़ में रिलीज़ हुई और इसके 2700 प्रिंट थे। इसकी मिश्रित समीक्षाएँ मिली, लेकिन बॉक्स ऑफ़िस पर इसकी शुरुआत अच्छी रही। 2012 में भगवान ने रोहित शेट्टी की romantic action comedy film Bol Bachchan में अभिनय किया, जो श्री अष्टविनायक सिने विजन लिमिटेड के साथ एक संयुक्त निर्माण था। इसमें अभिषेक बच्चन, असिन और प्राची देसाई भी वही। 2009 में भगवान ने अपना होम प्रोडक्शन शुरू किया ओनल the best fun begins जारी किया गया, जिसका नाम निर्देशक है रोहित शेट्टी ने किया था और इसमें भगवान संजय दत्त, फरदीन खान, बिपाशा बसु और मुग्धा गोडसे ने अभिनय किया था। यह फ़िल्म 16 अक्टूबर 2009 को रिलीज़ हुई थी और यह 2009 की नौवीं सबसे अधिक कमाई वाली बॉलीवुड फ़िल्म थी। फ़िल्म एक ऐसी महिला, काजोल की कहानी बताती है, जिसकी याददाश्त बहुत खराब है और वह अपने पति को भी भूल जाती है। फ़िल्म समीक्षक तरण आदर्श ने इसे एक अच्छी तरह से बनाई गई मनोरंजक प्रेम कहानी के रूप में वर्णित किया है, जो भावनात्मक स्तर पर उच्च है। ड्रैगन की production company Ajay Devgan F films की स्थापना 2000 में हुई थी और पच्चीस कंपनी की पहली फ़िल्म राजू चाचा 2000 थी, जिसमें भगवान और काजोल ने अभिनय किया था। 2008 में भगवान ने अपने निर्देशन की शुरुआत की उमी और हम का सह निर्माण। ड्रामा ड्रामा फ़िल्म के चार लेखक की टीम का हिस्सा थे। इस फ़िल्म में इनके साथ मधु ने काम किया था। अट्टे, इसके बाद इनकी अगली फ़िल्म जिगर 1992 थी, जिसमें इन्होंने करिश्मा कपूर के साथ अभिनय किया था। यह फ़िल्म दिवाली के सप्ताहांत में रिलीज़ हुई और उस वर्ष की सबसे अधिक कमाई करने वाली सातवीं फ़िल्म बन गई। इस फ़िल्म ने बॉक्स ऑफ़िस में कुल आर सात करोड़ रुपए की कमाई की। शामिल थे। इन्होंने अपने फिल्मी करियर की शुरुआत फूल और कांटे से की, जिसके कारण इन्हें सर्वश्रेष्ठ शुरुआत हेतु फ़िल्म फेयर पुरस्कार भी मिला। शुरुआत 1991-99 संपादित करें। इन्होंने फ़िल्मों में अपने करियर की शुरुआत 1991 में शुरू की थी।
अपनी इस शुरुआत से पहले ही इन्होंने अपने जन्म नाम विशाल के स्थान पर अपने स्टेज नाम अजय से बदल लिया, क्योंकि उनके अभिनेता के रूप में लॉन्च होने से पहले ही उसी समय कई अन्य अभिनेता भी विशाल नाम से लॉन्च हो रहे थे। इनमें मनोज कुमार के पुत्र भी। परिवार संपादित करें। 24 फरवरी उन्नीस सौ निन्यानवे को अजय ने अभिनेत्री काजोल संग सात फेरे ले लिए। पहली बार अजय और काजोल की जोड़ी 1995 में प्रदर्शित फ़िल्म हलचल में नज़र आई थी। उनके दो बच्चे हैं, न्यासा जिसका जन्म 20 अप्रैल 2003 को हुआ था और युग जिसका जन्म 13 सितंबर 2010 को हुआ था। प्रारंभिक जीवन संपादित करें। Ajay Devgan का जन्म 2 अप्रैल उन्नीस सौ को दिल्ली में हुआ था। वह मूल रूप से पंजाब से आते हैं। उनके पिता वीरू देवगन हिंदी फ़िल्मों के स्टंटमैन थे। अजय की माँ वीणा देवगन ने कुछ फ़िल्मों का निर्माण किया था। अजय ने स्नातक की पढ़ाई मुंबई के मिट्टी भाई कॉलेज से पूरी की। अभिनेता का राष्ट्रीय फ़िल्म पुरस्कार प्राप्त हो चुका है। Ajay Devgan, जन्म 2 अप्रैल 1969 भारतीय हिंदी फ़िल्म उद्योग बॉलीवुड के एक जाने माने अभिनेता, फ़िल्म निर्माता और निर्देशक हैं। उन्होंने अपना फिल्मी सफ़र वर्ष उन्नीस सौ की फ़िल्म फूल और कांटे से शुरू किया। उन्नीस सौ निन्यानवे में उन्हें महेश भट्ट निर्देशित फ़िल्म जख्म और 2002 में राजकुमार संतोषी निर्देशित film the legend on of Bhagat Singh के लिए सर्वश्रेष्ठ।